बनी रहती है। चलिए आगे बढ़ जाएंगे। दिल्ली नगर निगम की कार्यप्रणाली पर दिल्ली हाईकोर्ट ने सवाल खड़े कर दिए। कहा, दिल्ली को त्रासदी का क्या इंतजार है, मजाक बन के रह गया एमसीडी। दैनिक जागरण ने इस खबर को जगह दी है। तो फिलहाल आपको बता दें कि इस खबर को जगह देते हुए कल जमकर यहां पर फटकार लगाई गई है। ओल्ड राजेंद्र नगर के प्रशासनिक लापरवाही के कारण कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में बाढ़ का पानी घुसने से तीन ias students की मौत से आहत दिल्ली हाईकोर्ट ने दिल्ली नगर निगम की कार्यप्रणाली पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए। वरिष्ठ अधिकारियों की जवाबदेही पर अदालत ने कहा कि दिल्ली एमसीडी अब मजाक बनकर रह गया और दिल्ली एक त्रासदी का क्या इंतजार कर रहा है। कोर्ट ने कहा कि दिल्ली सरकार की सिविक अथॉरिटी दिवालिया है। कोर्ट ने आगे कहा कि पूरे मामले में एमसीडी सिर्फ अपनी जवाबदेही दूसरे पर डालने की कोशिश करती है।
बिल्कुल देखिए, और कहीं ना कहीं ये सवाल उठता भी है क्योंकि जहां हम विकसित भारत की बात करते हैं, जहां हम देश की राजधानी की बात करते हैं, तो कम से कम राजधानी के हालात तो बेहतर होने चाहिए। लेकिन अगर आप दिल्ली का हाल देखेंगे तो मुझे लगता है किसी गांव और कस्बे से भी बुरा हाल दिल्ली का हो गया है। यहाँ पर दिल्ली को त्रासदी का इंतजार है, मजाक बनकर रह गया है एमसीडी। यानी ये साफ तौर पर कह सकते हैं कि एमसीडी यानी नगर निगम की जो जिम्मेदारी है, कहीं ना कहीं उन जिम्मेदारियों को पूरा नगर निगम नहीं कर पा रहा है। फिर चाहे ओल्ड राजेंद्र नगर में फिर से भरा वो पानी का सिलसिला ही क्यों ना हो, सड़कों पर जाम की स्थिति क्यों ना हो, या फिर सड़कों पर जलभराव की स्थिति ही क्यों ना हो, जल निकासी का दावा और वादा हर साल किया जाता है, लेकिन जब आप बरसात का मौसम हो उस दौरान सड़कों को अगर आप देखेंगे तो आपको ये साफ स्पष्ट हो जाएगा कि दिल्ली में बरसात से हालात कितने बद से बदतर हो जाते हैं। लोग अपने घर से निकल नहीं पाते और यहां तक कि लोग अपने घर में रह भी नहीं पाते क्योंकि लोगों के घरों में भी पानी घुस जाता है। लापरवाही से जान लोगों की चली जाती है और ऐसे में लोग काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं, खासकर वो लोग जो दिल्ली में रह रहे हैं।
और बड़ी बात हम ये कह सकते हैं पूजा, क्योंकि हर एक जिंदगी बहुत कीमती होती है और यही बात जो है वह हाई कोर्ट ने कह सकते हैं कि कड़ी फटकार लगाई है कि आपने एक ऐसे बंदे को पकड़कर जेल में डाल दिया जिसकी कोई गलती नहीं थी।
बिल्कुल।
क्या आपने किसी भी अधिकारी के, एमसीडी के किसी भी अधिकारी पर कोई कार्रवाई की? I am sorry, ये कहा गया है हाई कोर्ट ने कि I am sorry कि आपको इस पर कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया।
हम्म।
क्यों अधिकारी जो होते हैं वो एसी कमरे में बैठे रहते हैं, एसी कमरों से आप बाहर क्यों नहीं निकलते, क्यों आप लगातार मुआयना नहीं करते? आपको याद होगा जिस कोचिंग संस्थान का हम लगातार जिक्र कर रहे हैं, जिन तीन students की मौत हुई है, क्या उस संस्थान का, क्या उस कोचिंग इंस्टीट्यूट का लगातार मुआयना किया गया था? दो में उनको एनओसी दे दी गई थी, बेसमेंट में आप पार्किंग चलाइए, लेकिन क्या अधिकारी समय समय पर बाहर निकले, क्या अधिकारियों ने जांच की?
हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो यही कहा हाई कोर्ट ने कि क्या आप एक बड़ी त्रासदी का इंतजार कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल देखिए, और साफ तौर पर कहा गया पुलिस को पक्षकार बनाकर संबंधित पुलिस उपायुक्त और जांच अधिकारी को पेश होने का निर्देश दिया गया। साफ तौर पर दिल्ली हाई कोर्ट ने यह कहा है कि हर जिंदगी हमारे लिए कीमती है, ऐसी लापरवाही से हम लोगों की जान नहीं जाने दे सकते हैं, जवाबदेही तय हमें करनी चाहिए। ये बात साफ तौर पर कही गई है।
और जाहिर सी बात है पूजा, चूंकि मातहत क्या करते हैं सरकार के मातहत अधिकारी होते हैं, अधिकारियों की जिम्मेदारी होती है कि वह समय समय पर अवलोकन करें, समय समय पर सड़कों पर उतरें और सड़कों पर उतरने के बाद हालातों का जायजा लें, जिससे।